Intellectual property right. Intellectual property right को समझने से पहले हम समझेंगे कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी क्या होती है। देखिए, इंटेलेक्चुअल का मतलब होता है the person's ability to understand, to think, to create new ideas. कोई भी क्रिएशन हो, कोई भी क्रिएशन हो, उसकी शुरुआत जो है एक आइडिया से शुरू होती है। यानी कि आपको कोई प्रोडक्ट बनाना है तो सबसे पहले आपके माइंड में आइडिया आएगा और उस आइडिया के बेसिस पे जो है फिर आप जो है कोई प्रोडक्ट को क्रिएट करते हो। तो कोई भी क्रिएशन जो है उसकी शुरुआत आइडिया से होती है। जैसे कि ग्राम बेल ने जो है टेलीफोन को इन्वेंट किया तो सबसे पहले उनके दिमाग में आइडिया आया होगा, उस आइडिया के बेसिस पे उन्होंने जो है टेलीफोन का आविष्कार किया। लाइट बल्ब, थॉमस एडिसन ने जो है लाइट बल्ब का इन्वेंशन किया। इसी तरीके से बहुत सारे बुक्स जो है राइटर्स लिखते हैं, अलग-अलग राइटर्स ऑथर्स होते हैं जो कि बुक्स लिखते हैं, तो वो उनके क्रिएटिव आइडियाज़ होते हैं, वो उनकी इंटेलेक्चुअलिटी होती है। जैसे कि चेतन भगत का नाम आपने सुना होगा, तो उन्होंने बहुत सारी अच्छी अच्छी नॉवेल्स जो है वो बुक्स जो है उन्होंने लिखी है। पेंटिंग्स में मोनालिसा की पेंटिंग जो है फेमस है। सॉन्ग्स, बहुत सारे म्यूजिक डायरेक्टर को देखते होंगे कि जो अलग-अलग अपने अपने उनकी क्रिएटिव आइडिया के बेसिस पे लोग जो है अलग-अलग म्यूजिक जो है वो जो वहाँ पर क्रिएट करते हैं। आपने देखा होगा कि बहुत सारे सॉन्ग्स होते हैं और सारे सॉन्ग्स अलग होते हैं, सभी सॉन्ग्स की लिरिक्स, सभी सॉन्ग्स की धुन जो है वो डिफरेंट होती है। यानी कि ये क्या है, क्रिएटिव आइडियाज़ हैं डिफरेंट पीपल्स की, उनकी इंटेलेक्चुअलिटी है जिसके बेसिस पे आपको नए नए सॉन्ग्स जो है वहाँ पर सुनने को मिलते हैं। सिंबल्स, नेम, इमेज, डिज़ाइन जो डिफरेंट कंपनीज यूज़ करती हैं, तो अलग अलग ब्रांडेड कंपनीज देखिए तो उनका नाम, उनका लोगो, उनका साइन, उनका कलर कॉम्बिनेशन, सब कुछ क्या होता है वो डिफरेंट होता है। तो ये सब क्या है, ये सब ह्यूमन क्रिएटिविटी और ह्यूमन के स्किल्स का प्रोडक्ट है। क्लियर? यानी कि ह्यूमन के अंदर ये कैपेसिटी होती है कि वो सोच सकते हैं, वो समझ सकते हैं, उनके अंदर ये क्रिएटिविटी होती है, स्किल होता है जिसका यूज़ करके वो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें इन्वेंट करते हैं, different books, different painting, song, symbol, ये सब सारी चीज़ें जो है वो क्रिएट करते हैं। तो ये जो ह्यूमन बीइंग अपना दिमाग यूज़ करके डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें क्रिएट कर रहा है, उसी को हम क्या कहते हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कहते हैं। तो intellectual property refers to the product of human mind, यानी कि ह्यूमन माइंड का यूज़ करके जो चीज़ें क्रिएट कर रहा है ह्यूमन, उसी को हम क्या कहते हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कहते हैं। आपने कहीं पर कोई ज़मीन खरीदा या फिर कोई आपने फ्लैट परचेज किया या फिर आपने कोई गाड़ी परचेज की, तो उस गाड़ी के, उस ज़मीन, उस फ्लैट के ऑनर कौन हो जाते हैं, आप हो जाते हैं। अब वो आपकी प्रॉपर्टी हो गई, क्लियर, क्योंकि आपने उसको परचेज कर लिया। तो इसी तरीके से जब आप कोई खुद का माइंड यूज़ करके खुद कुछ नया क्रिएट करते हैं, जैसे कि आपने कोई बुक लिख दी, कोई आपने सॉन्ग क्रिएट किया, कोई आपने सिंबल बना दिया या फिर कोई आपने इन्वेंशन कर दिया, तो वो अब आपकी प्रॉपर्टी हो गई है। तो इस टाइप की प्रॉपर्टी को हम इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कहते हैं। तो जैसे अदर प्रॉपर्टी को जो है आप रेंट पे या फिर उसको किसी और को दे सकते हो या फिर उसको सेल कर सकते हो। जैसे आपने कोई फ्लैट परचेज किया तो आप चाहो तो उसको जो है किसी और को रेंट पे दे सकते हो। आपने कोई खेती की ज़मीन है तो आप उसको लीज पे दे सकते हो किसी को। आपके पास कार है तो आप उसको दूसरे को बेच सकते हो। तो उसी तरीके से इस इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को भी जो है आप किसी और को रेंट कर सकते हो, दे सकते हो, बेच सकते हो। जैसे कि आपने कोई बुक लिखी तो उस बुक का कोई कंटेंट अगर कोई और यूज़ करना चाहता है तो वो आपके पास आएगा, वो आपसे जो है आपको पैसे पे करेगा और आपसे राइट लेगा और वो जाके आपके बुक का कंटेंट यूज़ कर सकता है।
आपने कोई म्यूजिक क्रिएट किया, आपने कोई जो है इन्वेंशन किया है, तो उसको अगर यूज़ करना है तो वो आपसे जो है आएगा, परमिशन लेगा, आपको उसके बदले कुछ ना कुछ फाइनेंशियल बेनिफिट प्रोवाइड करेगा और फिर वो जो है आपकी उस प्रॉपर्टी को यूज कर सकता है। क्लियर? तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का यहाँ पर कहने का मतलब है कि आपने अपनी क्रिएटिविटी, अपनी स्किल, अपने माइंड का यूज़ करके जो भी चीज़ें क्रिएट की है, कोई इन्वेंशन किया है, कोई बुक लिखी है, कोई सॉन्ग्स लिखा है, तो वो चीज़ आपकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कहलाती है। जैसे कि फेमस बुक है जंगल बुक, तो जंगल बुक के राइटर कौन है? रुडयार्ड किपलिंग। तो ये जो है जंगल बुक बुक के ऑनर हैं और अगर किसी को भी जंगल बुक का कंटेंट यूज़ करना होगा तो सबसे पहले रुडयार्ड किपलिंग का वहाँ पर उनको परमिशन लेना पड़ेगा। बिना परमिशन के, बिना ऑथराइजेशन के अगर वो जंगल बुक के कंटेंट को यूज़ करते हैं कहीं पर भी तो उनके ऊपर लीगल एक्शन लिया जा सकता है। इसी तरीके से डिफरेंट ब्रांड के नेम देखते हैं, डिफरेंट ब्रांड के लोगो देखते हैं, जैसे एप्पल हो गया तो एप्पल का लोगो, एप्पल का नाम, तो ये क्या है, ये भी क्या है, ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है। इसी तरीके से आप म्यूजिक में देखिए तो आईपीएल जो इंडियन प्रीमियर लीग होता है उसका सिग्नेचर ट्यून जो है, सिग्नेचर म्यूजिक जो है वो भी क्या है, वो आईपीएल का है। अगर वो कहीं पर भी बजता है तो आप समझ जाते हैं कि हाँ ये क्रिकेट से रिलेटेड है, ये आईपीएल के मैच होने वाले हैं। तो ये क्या है, ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी होता है, यानी कि इन्होंने खुद का अपना कुछ क्रिएटिविटी का यूज़ करके जो है उन्होंने खुद का लोगो, खुद का सिंबल, खुद की बुक या फिर खुद का म्यूजिक क्रिएट किया है। क्लियर? तो ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी होता है। अब जैसे कि आपने कोई कार परचेज किया या फिर आपने कोई फ्लैट परचेज किया, तो वहाँ पे क्या होता है कि वहाँ पे आप उसकी रजिस्ट्री करवाते हो, कार का रजिस्ट्रेशन करवाते हो, फ्लैट की रजिस्ट्री करवाते हो ऑफिस में जाकर। तो वहाँ पर वो जो रजिस्ट्री होती है, फिर जो रजिस्ट्रेशन डॉक्यूमेंट होते हैं, वो प्रूफ होता है कि हाँ अब आप उस कार के या फिर उस फ्लैट के मालिक हैं और आपने उसको पर्टिकुलर रुपए देकर किसी पर्सन से परचेज किया है। यानी कि आपके पास एक प्रूफ होता है कि आप इस कार के मालिक हैं और उस कार को अगर कोई और यूज़ करेगा तो आप उस पर जो है लीगल एक्शन ले सकते हैं। आप किसी पर्टिकुलर ज़मीन के फ्लैट के मालिक हो गए हैं, आपने रजिस्ट्री करवा ली है, आपके पास प्रूफ है और अगर उस फ्लैट को, उस, उस ज़मीन को कोई और यूज़ करता है तो आप उसके अगेंस्ट लीगल एक्शन ले सकते हैं। तो सिमिलरली जैसे कि आप फिजिकल प्रॉपर्टी के लिए रजिस्ट्रेशन करवाते हो, उसी तरीके से इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी पे राइट पाने के लिए, यानी कि ये आप ही का क्रिएटिव स्किल का यूज़ करके आपने कोई बुक लिखी, कोई म्यूजिक लिखी है, ये आप ही का है, उसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है। तो आपको जो है पेटेंट वाले डिपार्टमेंट में जाना होगा, जैसे I P India dot G O V dot in है या फिर copyright dot G O V dot in है, तो यहाँ पर जाके आपको अपने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की रजिस्ट्रेशन करवानी पड़ती है। और जब आप रजिस्ट्रेशन करवा लेते हैं तो वहाँ पर आपको एक राइट मिल जाता है कि बिना अब आपसे पूछे आपकी बुक, आपका म्यूजिक, आपका सॉन्ग, आपका साइन सिंबल कोई और यूज़ नहीं कर सकता है। तो उसी राइट को हम क्या कहते हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट। यानी कि आपने कोई बुक लिखी, आपने उसको रजिस्ट्रेशन करवा लिया, तो अब जो है उस बुक को आपके बगैर, आपसे बिना परमिशन लिए कोई और यूज़ नहीं कर सकता है। तो इस राइट को हम कहते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी right. Clear? तो Intellectual Property Right क्या हो गया? Are the rights given to person over the creation of their mind. यानी कि जब कोई पर्सन अपने माइंड का, अपने क्रिएटिव स्किल का यूज़ करके कोई क्रिएशन करता है, कोई चीज़ लिखता है, बुक, म्यूजिक, साइन, सिंबल बनाता है, इन्वेंशन करता है, तो उसके लिए जो उसको राइट दिया जाता है उसी को Intellectual Property Right कहा जाता है। और ये जो राइट होता है ये कुछ स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए होते हैं। They usually give the creator an exclusive right over the use of his और her creation for a certain period of time. तो कुछ टाइम पीरियड के लिए जो आपको यहाँ पर ये राइट्स दिए जाते हैं, यानी कि परमानेंट नहीं होते हैं। जैसे कि पेटेंट की बात करें, a patent protects an invention for 20 years after which it can be freely used. यानी कि आपने कोई इन्वेंशन किया और आप उसके लिए पेटेंट लेने जाते हो तो जब आपको पेटेंट मिलेगा तो उस डेट से 20 साल तक वो सिर्फ आपके पास रहेगा, यानी कि उस पर आपका राइट रहेगा, उसको कोई और बिना आपके परमिशन के यूज़ नहीं कर सकता है। और जैसे ही 20 साल कंप्लीट होंगे फिर वो पब्लिक डोमेन में आ जाएगा, कोई भी उसको जो है यूज़ कर सकता है। क्लियर? इसी तरीके से the term of protection of a design is valid for a 10 years which can be renewed for further 5 years after expiration of this term. यानी कि अगर आपने कोई डिज़ाइन, यूनिक डिज़ाइन क्रिएट किया है, आपने कोई यूनिक डिज़ाइन क्रिएट किया है तो उसके लिए भी जो है आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो, जहां पर आपको 10 साल का राइट मिलेगा, यानी 10 साल तक उस डिज़ाइन के मालिक आप होंगे। उसके बाद आप चाहे तो 5 साल के लिए एक्स्ट्रा रिन्यू करवा सकते हैं। तो IPR protected through copyrights, patent, trademark etcetera. तो आईपी यानी कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जो है उसको अगर आपको प्रोटेक्ट करना है, आपको उसके ऊपर राइट्स लेना है, तो उसके लिए आपको जो है Copyright, ट्रेड, पेटेंट या फिर ट्रेडमार्क में रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। To protect intellectual property in India one can apply to the authority concerned under the government of India for protection. तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर जो है अथॉरिटी क्रिएट की गई है, मिनिस्ट्री है, डिपार्टमेंट है, वहाँ पर जाकर आपको जो है इस इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। उसके बाद ही जो है आपको पर्टिकुलर राइट्स दिए जाते हैं। IPR enables the creator or owner to earn recognition or financial benefit by using their creation or invention. तो IPR के जरिए क्या होता है कि अगर आपने Intellectual Property Right ले लिया है तो अब जो है आपने जो भी चीज़ क्रिएट की है, कोई भी चीज़ इन्वेंट की है, तो आपको उसके लिए रिकॉग्निशन मिलेगा, यानी कि आपका नाम भी होगा, प्लस आपको उसके ज़रिए फाइनेंशियल बेनिफिट भी होगा। नहीं तो आपने कोई म्यूज़िक बनाया, आपने कोई जो है, अ, मूवी बनाई और उस मूवी का क्रिएशन कोई और ले लेगा, कोई और उसका जो है फाइनेंशियल बेनिफिट उठा लेगा। लेकिन जब आप IPR कर लेते हो तो उस मूवी का, अ, जो राइट होता है वो आपके पास होता है और उस मूवी को दिखाकर जो भी पैसे मिलेंगे वो उस पर आपका अधिकार होता है। तो रिकॉग्निशन भी मिलेगी कि हाँ ये मूवी आपने बनाई है, और प्लस उसको देखकर जो भी पैसा अर्न होगा उस पैसे पे भी आपका अधिकार होगा। तो डिफरेंट लॉज हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करने के लिए, राइट्स प्रोवाइड करने के लिए डिफरेंट लॉज हैं, जैसे ट्रेडमार्क एक्ट 1999 है, पेटेंट अमेंडमेंट एक्ट 2005 है जो कि फर्स्ट जनवरी 2005 से इफेक्टिव हुआ है, Copyright के लिए Copyright एक्ट 1957 है। तो ये जो डिफरेंट लॉज हैं ये इंडिया में हैं और ये जो है लॉज बनाए गए हैं जिससे कि Intellectual Property Right को रेगुलेट किया जा सके और अगर कोई इसको वायलेट करता है तो उस केस में उसको क्या पनिशमेंट होगी वो भी वहाँ पर जो है इसमें डिसाइड किया जा सकता है। तो दो इंपॉर्टेंट वेबसाइट हैं, I P India dot G O V dot in and copyright dot G O V dot in, ये दो वेबसाइट है जहां पर जाकर आप जो है अपने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को रजिस्टर करवा सकते हैं। तो I P India dot G O V dot in पर आपको डिज़ाइन हो गया, ट्रेडमार्क हो गया, इनके लिए जो है आप वहां पर जाकर रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। वहीं पर कॉपीराइट पे कॉपीराइट के लिए आपको जो है रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, why is IPR important, intellectual property right important क्यों है? तो जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की इंपॉर्टेंस है, इसकी इंपॉर्टेंस पहली बार जब रिकॉग्नाइज की गई थी वो Paris convention for protection of industrial property 1883 में हुआ था, और वहीं पर Berne convention for the protection of literary and artistic work 1886 में हुआ था। यहाँ पर जो है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की जो इंपॉर्टेंस है उसकी इंपॉर्टेंस को यहाँ पर रिकॉग्नाइज किया गया, और ये दोनों ही, अ, जो ट्रीटीज़ हैं, इन ट्रीटीज़ को world intellectual property organisation W I P O जो है वो एडमिनिस्टर करती है। तो पेरिस में कन्वेंशन हुआ जहाँ पर इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी के प्रोटेक्शन को लेकर इंपॉर्टेंस नीड रिक्वायर हुई, वहीं पर बर्न में कन्वेंशन हुआ जहाँ पर, अ, literary और artistic वर्क के प्रोटेक्शन के रिक्वायरमेंट को वहाँ पर महसूस किया गया। उसके बाद फिर जो है अलग-अलग कंट्री अपने यहाँ पर ट्रेडमार्क, कॉपीराइट और पेटेंट को लेकर लॉज बनाए और उन्होंने जो है वहाँ पर अपना प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना स्टार्ट किया। तो IPR इंपॉर्टेंट है क्यों, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट इंपॉर्टेंट क्यों है? तो अभी तक आप समझ गए होंगे कि दो इंपॉर्टेंट तो आपने पहले देख लिया कि एक तो रिकॉग्निशन मिलती है, दूसरा फाइनेंशियल बेनिफिट भी मिलता है। तो it helps author, creator, developer and owners to get recognition for their work. यानी कि जब इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट हो मिल जाता है उनको, तो इससे क्या होता है कि जो ऑथर होते हैं, क्रिएटर होते हैं, डेवलपर होते हैं, उनको रिकॉग्निशन मिलती है ऑल ओवर वर्ल्ड। जैसे कि टेलीफोन का आविष्कार किसने किया? ग्राम बेल ने किया। तो अब जो है सब लोग जानते हैं कि ग्राम बेल है, अगर टेलीफोन का नाम आता है तो ग्राम बेल का नाम आता है। बल्ब का आविष्कार किसने किया? तो एडिसन का नाम आता है। क्लियर? तो रिकॉग्निशन मिलती है। क्लियर? नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंस है फिर बेनिफिट कह लीजिए, इट इंसेंटिवाइज यानी कि provide financial benefit to inventors, authors, creators etcetera for their work. यानी कि आपने कोई बुक लिखी और वो बुक सेल होगी तो उससे जो भी फाइनेंशियल बेनिफिट होगा वो आपको मिलेगा। तो बुक लिखी आपने और आप ही को फाइनेंशियल बेनिफिट मिले, इसके लिए इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट जरूरी होता है। यानी तो नहीं तो आपने बुक लिखी, उसको कॉपी करके कोई और पब्लिश करके वो पैसा कमा रहा होगा, तो इससे आपको फाइनेंशियल बेनिफिट नहीं मिलता है। तो फाइनेंशियल बेनिफिट आपके काम के लिए आप ही को मिले, इसके लिए इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट जरूरी होता है। It encourage creation of new path breaking inventions such as cancer cure medicine. तो जो है IPR आपको मोटिवेट करता है, IPR लोगों को मोटिवेट करता है कि वो नए नए चीज़ें क्रिएट करें, नए नए इन्वेंशंस करें, जिससे कि उनको फाइनेंशियल बेनिफिट भी मिलेगा और उनका रिकॉग्निशन भी मिलेगा, उनको रिकॉग्निशन भी मिलेगा। क्लियर? तो IPR वहाँ पर भी इंपॉर्टेंट करता है। IPR facilitates the transfer of technology in the form of foreign direct investment, joint venture and licensing. यानी कि अगर आपके पास इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट है तो आप अपने उस क्रिएटिव आइडियाज़ को या फिर उस इन्वेंशन को आसानी से किसी दूसरे कंट्री में या फिर किसी दूसरी कंपनी को लाइसेंस एज अ लाइसेंस प्रोवाइड कर सकते हैं। जैसे कि आप देखते होंगे के तो केएफसी के लिए डिफरेंट डिफरेंट जगह पर फ्रेंचाइजी प्रोवाइड की जाती है। तो केएफसी है कहीं और का, लेकिन आप देखेंगे ऑल ओवर वर्ल्ड वो जो है केएफसी की फ्रेंचाइजी ओपन है। तो ज्वाइंट वेंचर, लाइसेंसिंग, फ्रेंचाइजी करने के लिए, किसी दूसरे कंट्री में इन्वेस्टमेंट करने के लिए IPR की रिक्वायरमेंट वहाँ पर होती है। यानी कि अगर आपके पास IPR है तो आसानी से आप कहीं और भी, भी उसका यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप बुक आपने लिखी, बुक का IPR आपके पास है, तो उस बुक पे कोई दूसरा बंदा मूवी बनाना चाहता है तो, तो पहले उसको आपसे परमिशन लेना पड़ेगा और कुछ फाइनेंशियल बेनिफिट्स भी देने होंगे, उसके बाद फिर जो है आपके बुक पर वो मूवी बना सकता है। तो बहुत सारे ऐसे मूवीज़ आप देखते होंगे कि जो कि लिखा होता है कि बेस्ड ऑन दी बुक। तो इस तरीके से IPR जो है डिफरेंट तरीके से वो इंपॉर्टेंट होता है। तो इंडिया में हम बात करें तो कौन-कौन से IPR प्रोवाइडेड हैं। तो the following types of intellectual property rights are recognised in India: copyright, trademark, patent, geographical indication, design, plant variety and semiconductor integrated circuit layout design. तो ये जो है इतने टाइप के, यानी कि आपके पास सेवन टाइप के Intellectual Property Rights हैं जो कि रिकॉग्नाइज्ड हैं इंडिया में। इन पे जो है आपको Intellectual Property Right मिलता है, इनके लिए आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं इंडिया में। क्लियर। इनसे रिलेटेड अगर आपने कोई भी चीज़ क्रिएट की है, इन्वेंट की है, तो आप जाके रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, उसके लिए आपको Intellectual Property Right मिल जाएगा। तो इन सभी को हम आगे नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Wish you all the best, keep watching.